गुरु तुम हो ज्ञानी ज्ञान के दाता, मुनि गुरुवर को करके प्रणाम। गाऊं मैं ध्याऊं मैं सुबह शाम, pulak sagar एक नाम, एक नाम, pulak sagar एक नाम। गुरु तुम हो ज्ञानी ज्ञान के दाता, मुनि गुरुवर को करके प्रणाम।
मैं पूछना चाहता हूं वकीलों से कि आज अदालत में देखना, जितने केस परिवार के हैं उतने केस किसी चीज के नहीं हैं। भाई भाई के जितने केस हैं, मां बाप के जितने केस हैं, घरों की लड़ाइयों के जितने मुकदमे आते हैं उतने मुकदमे किसी और के नहीं आते। आज घर में ही लड़ रहा है आदमी, राष्ट्र और धर्म की बात करता है। बहुत बना लिए मंदिर मेरे भाई, आओ अब इंसानों की बस्ती में किसी गरीब का झोपड़ा भी बनाकर देखे क्या होता है, जीवन में क्या सुकून मिला करता है। अरे घी भर भर के बहुत भगवान का अभिषेक कर लिया, आज इस देश में कुंटलों घी होम और दीप में खत्म करके जला दिया जाता है। अरे दीप जलाकर आरती करते हो करो, मेरा विरोध नहीं है, लेकिन एक बात जरूर कहता हूं, अरे खूब कुंटलों से घी जलाया तुमने हवन में, यज्ञ में, आओ अब किसी भिखारी की रोटी में घी लगाकर देखो सुकून मिलता है कि नहीं, शांति मिलती है कि नहीं। एक बार इस भारत को महान बना दो मेरे भाई, एक बार इस देश को फिर से सोने की चिड़िया बना दो। एक भी आदमी इस देश में गरीब रहेगा, जिस समाज, जिस देश का एक भी नागरिक गरीब होता है उस देश को उन्नति का देश नहीं कहा जा सकता है, उस समाज का उत्थान नहीं कहा जा सकता है। ब्राह्मण समाज ब्राह्मण समाज का उद्धार करे, जैन समाज जैन समाज का उद्धार करे, राजपूत समाज राजपूत समाज का उत्थान करे, सिंधी समाज सिंधी का उत्थान करे, मुसलमान मुसलमान का उत्थान करे, और हर समाज अपने गरीब तबकों को अमीर बनाने में लग जाएगा, भारत सोने का चिड़िया फिर से बन जाएगा। फिर किसी के सामने कर्ज की भीख मांगने की जरूरत नहीं। क्या होता है, मैं एक आदमी से कहता हूं कि एक मूर्ति रख दो तो फट से रख देता है, और एक आदमी से कहता हूं कि एक लड़का MBA करना चाहता है, उसे पढ़ाई का खर्च दे दो, तो आदमी सोचता इससे कौन सा मोक्ष मिल जाएगा मुझे।
बाहरे पत्थर की मूर्ति रख के मोक्ष जाने वालों, महावीर के बारे में यदि मैं पूछूं तो शायद भगवान महावीर ने एक भी मंदिर नहीं बनाया होगा अपने जीवन में, एक भी मंदिर उन्हें नहीं बनाया और उनको मोक्ष की प्राप्ति हो गई। और जिन जिन ने मंदिर बनाया वो आज तक मुक्ति को प्राप्त नहीं कर पाए। एक बात ध्यान रखिए, राम ने कौन सा मंदिर बनाया था, कृष्ण ने कौन से मंदिर बनाए थे, महावीर ने कौन से मंदिर बनाए थे? अरे इन्होंने मंदिर नहीं बनाए ईंट पत्थरों के, इन्होंने आदमी का जीवन मंदिर जैसा पवित्र बना दिया था। इनका भी उद्धार हुआ और जगत का भी उद्धार। मेरी घटना वहीं रह गई। समाज का उत्थान हमें करना है, कौन करेगा? गौशालाएं बनती हैं, पशुओं की रक्षा की बात करते हो, इंसान के लिए क्या किया है तुमने? अरे मेरे भाई, ये जो माथे पर चंदन का तिलक खींचते हो ना, मैं इसका विरोध नहीं करूंगा, मेरे कमरे में आओगे तो मैं भी लगाऊंगा, लेकिन एक बात कहता हूं बड़ी, कभी आजमा के देखना, प्रयास करके देखना, प्रैक्टिकल करके देखना अपने जीवन में, मेरे कहने से नहीं। एक माथे पर चंदन का तिलक खींचना और मंदिर से निकलकर किसी के जख्मों पे मलहम लगाना, फिर अपनी आत्मा से पूछना कि बता कौन ज्यादा शीतल है, ये चंदन का तिलक शीतल है या ऐसे जख्मों पर लगाई हुई मलहम शीतल हुआ करती है? कौन शीतलता देगा तुम्हारे जीवन में? मैं सोचता हूं यदि संवेदनाएं होंगी और इंसानियत होगी तो चंदन से ज्यादा सुकून किसी के जख्मों का मलहम दिया करता है। घड़े भर भर कर भगवान को दूध चढ़ाते हो, अरे कोई गरीब भूखा रो रहा है बच्चा तो एक गिलास दूध नहीं देते हो तुम उनको, तुम कैसे धार्मिक हो? एक आदमी मेरे पास आए, बोले दूध से आपके पैर धोना चाहता हूं। मैंने कहा मुझे बड़ी तकलीफ होती है मेरे भाई, ये तकलीफ नहीं कि किसी पंथ की तकलीफ मुझे हो, तकलीफ ये होती है कि पैर में डालोगे और जमीन पर फेंक दोगे। अरे किसी भिखारी किसी गरीब के मुंह में डाल, अरे जो दुआ वो देगा वो दुआ किसी संत से भी प्राप्त हुआ करती है, वही दुआ मिलेगी तुझे। क्यों नहीं पिलाते हो किसी गरीब को दूध? एक बच्चा कुपोषण का शिकार है, पत्थर तोड़ रही है वो महिला, डिलीवरी होती है और 8 दिन बाद पत्थर तोड़ने चली जाती है। क्या तुम्हारे घर में एक गिलास दूध नहीं है उसके लिए? कैसे पत्थर दिल इंसान हो। अरे जिनके माथे पर मजहब का लेखा है और हमने उनको शहर जलाते देखा है। ध्यान रखिए, विचार करो, क्या तुम्हारा भगवान बिना दूध के प्रसन्न नहीं हो सकता है? एक निवेदन है, अपने व्यवहार बदलो, अपनी सोच, अपनी थिंकिंग बदलिए।
एक बेटी को इतना योग्य बना दो, पढ़ा लिखा के इतना योग्य बना दो, ध्यान रखना, एक बेटी को इतना योग्य बना दीजिए पढ़ा लिखा कर कि तुम्हारी बेटी खुद एक दहेज बनकर के खड़ी हो जाए, फिर किसी और दहेज की लोगों को जरूरत ना पड़े। और एक बहू को एक सासू इतना प्यार दे, इतना प्यार दे, अरे इतना प्यार दे एक सासू अपनी बहू को कि तुम्हारी बहू अपने पीहर के मोबाइल नंबर भूल जाए तो समझना तुमने सुकून की जिंदगी जी ली है, तुमने धर्म का जीवन जिया है। भूल जाए कि मेरे पीहर के नंबर क्या हुआ करते हैं, भूल जाए कि ससुराल और पीहर में अंतर क्या हुआ करता। ये इंसानियत का धर्म है जो मैं यहां स्थापित करने जा रहा हूं। मेरा एक ही मिशन है कि इन टूटे हुए दिलों को अरमान देने आया हूं और इंसान को इंसान की पहचान देने आया हूं। और मेरे पास कुछ नहीं है मंदसौर वालों, मैं कांपते अधरों को मुस्कान देने आया हूं, बस कांपते अधरों को मुस्कान देने आया हूं। वही मैं बांटता हूं, वही मैं देता हूं। बातें तो बातें होती हैं, कुछ बात ऐसी है जो दिल तक पहुंचती है, कुछ बात ऐसी है जो हृदय तक पहुंचती है, और कुछ बात ऐसी है जो जिंदगी को बदल के भी चली जाती है, और कुछ बात ऐसी है जो इस कान से सुनी जाती है और इस कान से निकाल दी जाती है। ये हवा कैसी चलने लगी, रंग मिट्टी बदलने लगी, और आदमी पर्वतों पे चढ़ा, आदमियत फिसलने लगी। नाभिराय का दरबार है, प्रजाजन में जयघोष है कि नाभिराय की जय हो। मैंने कल कहा था कि प्रशंसा ऐसे ही नहीं मिल जाती है, प्रशंसा पाने के लिए बहुत कुछ जीवन में करना पड़ता है। जय जयकार ऐसे ही नहीं मिलती है, और इतिहास में हर व्यक्ति अमर नहीं हो जाता है। अमर करने के लिए कई बार मरना भी पड़ता है। कुछ काम करके जाना दुनिया में आने वाले, और जाते हैं रोज लाखों बेकार खाने वाले। कितने आते हैं दुनिया में, कितने चले जाते हैं, कोई गिनती नहीं है। आज हम यहां से बैठ करके बड़ी खुशियां मना रहे हैं, आनंद बटोर रहे हैं, कल का कोई भरोसा नहीं।
चारों तरफ से जय जयकार के स्वर सुनाई दे रहे हैं, और क्यों ना सुनाई देंगे मेरे भाई, जिसके ऋषभदेव जैसे पुत्र हो वहां तो जय जयकार होती ही होती है, जिसके राम जैसे पुत्र हो उस घर में तो जय जयकार होती ही होती है, जिसके कृष्ण जैसे पुत्र हो उस घर में तो जय जयकार होती ही है, और जिसके घर में विवेकानंद जैसे पुत्र हो, जिसके घर में आचार्य कुंद कुंद और शांति सागर जैसे पुत्र हो, उसके घर का पुण्य का क्या कहना। महान पुण्यात्मा थे वो। मैंने कहा था कि महान लोगों के घर भी निकृष्ट औलाद पैदा हो जाती है, और कभी कभी निकृष्ट मां बाप के यहां भी महान औलाद पैदा हो जाती है। मौसम बदल रहा है। नाभि राय ने जैसे ही प्रशंसा सुनी तो दिल आनंद से भर गया। सारी प्रजाजन में जिसकी प्रशंसा हो, बिरदावलियां गाई जा रही हो, गुणगान गाया जा रहा हो। एक बात आपसे निवेदन करूंगा कि एक मां बाप होने के नाते आपका अपने बच्चों के प्रति इतना फर्ज बनता है कि अपने बेटे को इस काबिल बनाओ, इस काबिल बनाओ, इस काबिल बनाओ कि तुम्हारा बेटा विद्वानों की सभा में आगे बैठने की योग्यता धारण करता हो। तो आपने एक पिता का फर्ज निभाया है। वह विद्वानों की सभा में आगे बैठ सके, वह इज्जतदार लोगों की सभा में आगे बैठ सके, वह ज्ञानियों से जाकर चर्चा कर सके। इतना योग्य हर माँ बाप को अपने बेटे को बनाना चाहिए। ध्यान रखो, तब तो तुम पिता हो, वरना बच्चों को जन्म तो जानवर भी दे देता है। अरे बच्चे को जन्म जानवर देता है, लेकिन किसी भी जानवर को माता पिता का सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ करता है। माता पिता बनने का सौभाग्य तो इंसान को प्राप्त हुआ करता है, जो बच्चों को केवल जन्म नहीं देता है, जन्म के साथ साथ जीवन भी देता है, और जीवन ही नहीं देता, जीवन जीने का ढंग भी सिखाता है, और सिखाता ही नहीं है, वैसा जीवन जीकर दिखाता भी है। ध्यान रखना, दुनिया बदल चुकी है मेरे भाई। अब ये मत समझो कि हम अपने बेटे को जो सिखाएंगे बेटा सीख जाएगा। ये कंप्यूटर की औलाद है, ऐसे सीखने वाली नहीं है। ध्यान रखना, इंटरनेट की औलाद। आज पैदा होते ही बच्चा दूरदर्शन के सामने बैठ जाया करता है। आपसे इतना ही निवेदन है कि इस पीढ़ी से ज्यादा अपेक्षाएं ये मत रखो कि पुरानी पीढ़ी है कि बाप ने कहा कि बेटा जा 14 वर्ष को वनवास, तो बेटा ने कहा जो आज्ञा पिताजी मैं चला। आज कह के देखना, बेटा कहेगा निकलो बढ़ो घर से बाहर और ये मकान की रजिस्ट्री कर जाओ यहां पर, उसके बाद आउट। ध्यान रखिए, मकान जमाना बिगड़ गया।
अब कोई राम वनवास नहीं जाएगा, और किसी दशरथ ने दिया तो उसे ही वृद्धाश्रम में शरण लेना पड़ेगी, लेकिन राम को वह वनवास। जमाना बदल गया, ये कलयुग है मेरे भाई, ये दुनिया बदल चुकी है। यहाँ ये अपेक्षा मत रखो कि दादाजी बाजार से आ रहे हैं, थोड़ा सा खांसा खकारा तो बहू घूंघट डाल के बैठ जाए, गया जमाना। अब ससुर जी तुमको शर्म लगे तो तुम ही मुंह पे रुमाल डाल लो, यहां तो ये लफड़ा चलने वाला नहीं है। जमाना बदल गया है, ध्यान रखना, ये दुनिया बदल गई है। और आपसे इतना ही निवेदन है कि अपने बच्चों को इस योग्य बना दो कि विद्वानों की सभा में वो आगे बैठ जाए, तभी आप मां बाप हैं। केवल पैदा करने से मां बाप नहीं हो जाते हैं, संस्कार भी देना होंगे। वो लाख सिखाओ ये पीढ़ी नहीं सीखती है। कल एक महिला मेरे पास आई, बोले महाराज इस बेटे को पहली बार किसी संत के पास लाई हूं, ना ये मंदिर जाता है ना धर्म ध्यान करता है, पहली बार ना जाने इसे क्या हो गया। ये आपका नाम सुन के जैसे ही मैंने कहा कि उनके पास चलो तो वो दर्शन को तैयार हो गया। मैंने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं, जो पहली बार आया है वो बार बार आएगा, हर बार आएगा। ये बहुत अच्छा काम तुमने किया कि उसे संत के चरण में ले आए। आया, उसने आशीर्वाद मांगा। मैंने कहा किस बात का आशीर्वाद चाहिए? बोले सफलता का आशीर्वाद चाहिए। ध्यान रखना, मैंने कहा संत चरण में शीश झुक गया है। एक बात याद रखना, साधुओं के पास जाओ तो आशीर्वाद मांगना मत कभी। मंदसौर में भगवान जाने क्या परंपरा है, जो आता है वो कहता है ये लगा दो। मैंने कहा ये मामला क्या है? अभी तक जितने शहर में गया किसी ने इतना नहीं कहा कि ये सिर पे रखो, इतना कर दिया यही बहुत है। अरे इतना तो ध्यान रखो, ये अजीव है और मैं जीव हूं। बताओ अजीव की दुआ चाहिए या जीव की दुआ चाहिए? और इससे मेरी कीमत नहीं है, मेरे कारण इसकी कीमत है, वरना मोर पंख तो बाजार में हजारों मिला करते हैं। चेतन का आशीर्वाद। एक बात बताओ, बोले नहीं मेरे सिर पर रख दो। अरे तो मैंने कहा बड़ा गड़बड़ मामला है। जब मैंने दीक्षा ली थी और मेरे गुरु ने जब मुझे ये दी थी तो ये कह के दिया था कि बेटा जहां भी बैठना तो इससे परिमार्जन करके बैठना, अब मुझे तुम्हारे सर पे तो बैठना नहीं है। ये आशीर्वाद का यंत्र थोड़ी है, ये तो संयम का है, जीवों की रक्षा का उपकरण है। लेकिन आदमी कहता हमारे सिर पे ही रख दो। हमने कहा तुम तो ऐसे रखवा रहे जैसे पद्मावती बन गए हम पारसनाथ। विचार कर, ये आशीर्वाद का उपकरण नहीं है, जिंदा से इसकी कीमत है। यही होती है दुनिया की स्थिति, यही बन गई है कि असली घोड़ा 10,000 का मिलता है तो नकली घोड़े की जो पेंटिंग होती है वो 1 लाख की बिका करती है बाजार में। आदमी ने जिंदा को पूजना छोड़ दिया, मुर्दों को पूजा करता है। ये घरों की और परिवारों की स्थिति बन चुकी है। आपसे निवेदन है, ये कोई आशीर्वाद का उपकरण नहीं है। आशीर्वाद क्या होता है? किसी पेड़ के नीचे जाओ तो ये कहना पड़ता है कि ये पेड़ तू मुझे छाया दे दे। अरे छाया मांगने की जरूरत नहीं है। अरे वृक्ष के नीचे चले जाओ, छाया अपने आप प्राप्त हो जाया करती है। और संतों के चरणों में चले जाओ, आशीर्वाद अपने आप प्राप्त। मैं ग्वालियर में चतुर्मास मेरा, एक आदमी आया, मैं अपना स्वाध्याय कर रहा, पढ़ाई कर रहा, लिखाई कर रहा। उसने कहा कि महाराज नमोस्तु। अरे तो मैंने कहा अच्छी बात है भाई, इतना दादागिरी से क्यों चिल्ला रहा, तू प्रणाम करना है या कि दादागिरी दिखाने आया है? बोले नमोस्तु। अरे तो मैंने कहा हुआ क्या, घर में बीबी से झगड़ के आया है क्या? बोले आपको कैसे मालूम है? मैंने कहा तेरी स्टाइल बता रही है कि तूने घर में क्या किया होगा है? तो बोले चलो वो घर का मामला छोड़ो, लड़ाई तो मुझे आपसे करना है। अरे मैंने कहा मुझसे क्या लड़ाई करेगा? तो बोले महाराज मैं रोज आता हूं, तुम हाथ तक नहीं उठाते हो, आशीर्वाद तक नहीं देते हो, अपने काम में लगे रहते हो। अरे मैंने कहा कि भाई कोई जरूरी थोड़ी कि हाथ उठाना, नमस्कार करना तेरा काम है। बोले नहीं, जब मैं नमस्कार करता हूं तो आपको हाथ उठाना चाहिए, आशीर्वाद देना चाहिए। दूसरे दिन फिर वो आया, मैं अपना लिख रहा था, अब उसने कहा महाराज नमोस्तु, मैं ध्यान नहीं दे पाया। उसने मेरा हाथ पकड़ा और अपने सिर पर रख लिया। मैं बोली आशीर्वाद दो। तो मैंने कहा यार बड़ी दादागिरी से आशीर्वाद मांग रहा है, ध्यान रखना आशीर्वाद का अर्थ ये नहीं होता है कि मैं तुम्हारे सिर पर हाथ रखूं तभी आशीर्वाद होगा। अरे संत के कक्ष में तुम पहुंचे और संत ने यदि नजरें उठाकर तुम्हें देख लिया तो वो भी आशीर्वाद हो जाया करता है, और संत ने तुम्हें देखकर मुस्कुरा दिया तो वो भी आशीर्वाद हो जाता है, और संत ने तुमसे तुम्हारा नाम पूछ लिया तो समझना वह भी आशीर्वाद हो जाया करता है। अरे संत ने प्यार से देख लिया तो आशीर्वाद है, और संत ने एक फटकार लगा दी तो वो भी जिंदगी का आशीर्वाद हो जाया करता है। आशीर्वाद तो आशीर्वाद है। आप बताइए हाथ का आशीर्वाद बड़ा या नजरों का आशीर्वाद बड़ा हुआ करता है? ध्यान रखिए, आशीर्वाद तो वो कला है, ये नहीं है कि तुमने मांगा और हमने दे दिया। अरे मंदसौर वालों, आशीर्वाद तुमने कब ले लिया ये तुम्हें भी नहीं पता, और मैंने कब दे दिया ये मुझे भी नहीं पता। आशीर्वाद तो एक अद्भुत घटना हुआ। ये सौदा थोड़ी है, ये व्यापार थोड़ी है कि तुमने मांगा और हमने कहा जाओ बेटा खुश रहो। अरे लेने वाले को कब मिल गया उसे भी नहीं पता, और देने वाले ने कब दे दिया उसे भी नहीं। वो आशीर्वाद हुआ करता है। हम संत लोग यहाँ पर आए हुए हैं आपके नगर में, हमारे पास सिवा आशीर्वाद, मान लो हाथ नहीं उठाया तो क्या हम तुमको बद्दुआ दे रहे हैं तुम्हारा परिवार का नाश हो जाए, सर्वनाश हो जाए, धंधा चौपट हो जाए? अरे हाथ उठाने की परंपरा से कुछ नहीं हुआ करता है। अरे संत चरण में शीश झुक गया, अरे शीश झुकेगा तो आशीष जरूर मिलेगा जीवन में। इसलिए आपसे निवेदन है कि संत चरण में शीश झुकाना यही बहुत हुआ करता है। अब सिखाने से दुनिया में कुछ नहीं हुआ करता है, अब जो कुछ भी दुनिया में होगा वो दिखाने से होगा। परिवार को सुधारना है।
दिगंबर जैन समाज के प्रख्यात कवि हृदय संत, वात्सल्य मूर्ति, प्रखर वक्ता मुनिश्री पुलक सागर जी महाराज की लेखनी द्वारा अलौकिक साहित्यों की रचना हुई है। मुनि श्री द्वारा रचित ग्रंथों को पढ़ने से आपका जीवन निश्चित ही नए आयामों को प्राप्त करेगा। साथ ही मुनि श्री के विचारों को जानने के लिए मासिक पत्रिका pulak vani के सदस्य बन जीवन में नई ऊर्जा का संचार करें। मुनि श्री के साहित्य एवं pulak vani को प्राप्त करने के लिए संपर्क करें। केंद्रीय कार्यालय, वात्सल्य भवन, P75, गली number 5, Bihari colony extension, Shahdara, Delhi 110032। Mobile 919810900699। Email pulakvani@gmail.com।